Hello everyone, welcome back to our channel Bond of Learning. आज हम इस वीडियो में English grammar का adjectives का जो टॉपिक है वो देखने वाले हैं, उससे रिलेटेड वर्कशीट हम इस वीडियो में देखेंगे। तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। देखिए, सबसे पहले तो एक बेसिक इंट्रोडक्शन के adjectives होते क्या हैं। Adjectives वो वर्ड्स होते हैं एक सेंटेंस में जो कि हमें नाउन के बारे में कुछ बता रहे होते हैं। अब खुद से मेरा मतलब है, हो सकता है उसका कलर हो, हो सकता है उसकी शेप हो, या नंबर हो, साइज हो, या फिर उसका नेचर हो, अगर हम किसी इंसान की बात कर रहे हैं इसकी स्पेशल क्वालिटीज हो, ठीक है, कुछ भी बता सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल देखिए, इट्स ए फ्लावर, ओके, तो write a noun for this picture. First of all write a noun for this picture, so we can write here flower. It's a flower ना, ये एक फ्लावर है। तो अगर आपसे कोई कहे कि इसके लिए आपको नाउन लिखना है इस पिक्चर के लिए, तो सिंपल है ना, पिक्चर का नेम लिखना है। पिक्चर के लिए नाउन लिखना, इट मीन्स व्हाट, कि नेम लिख दो पिक्चर का। Name of a person, place, animal, thing is called a noun, simple है। सिमिलरली इस बॉक्स के लिए नाउन लिखना है, इट मीन्स बॉक्स का नाम लिखना है, ओके। तो name of this items is called noun, okay. अब इन नाउन्स के लिए, ठीक है, इन नाउन्स के लिए आपको adjectives लिखने हैं। इन नाउन्स के लिए ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हो सकते हैं, हमने यहाँ पे दो ही देखे हैं, ठीक है। तो अब ये फ्लावर है, ओके, पिंक हो सकता है, वन हो सकता है, स्मॉल फ्लावर हो सकता है, बिग फ्लावर हो सकता है, आप कोई भी एडजेक्टिव यहाँ पे लिख सकते हैं, ओके, जो अप्रोप्रिएट हो। अब मैं यहाँ पे लिख दूं येलो फ्लावर, तो वो अप्रोप्रिएट नहीं होगा यहाँ पे। बॉक्स, तो ये ग्रीन बॉक्स मैं लिख सकती हूँ, स्मॉल बॉक्स, बिग बॉक्स, ठीक है, और कार्डबोर्ड बॉक्स, ठीक है। हम इस टाइप से किसी भी चीज़ के बारे में, नाउन के बारे में लिख सकते हैं। अब जब हम इन्हें कंबाइन करके लिखेंगे एक सेंटेंस में, तो आप इस टाइप से लिख सकते हैं, a pink flower, a flower which is pink, okay, a big box, a box which is green in colour, a green box. It, इस तरीके से आप इन्हें लिख सकते हैं कंबाइन करके। जैसे for example pink flower, okay, and green box, इस टाइप से आप इन्हें लिख सकते हैं। तो ये चीज़ें हमने डिस्कस की। अगर मैं डेफिनेशन की बात करूं तो Adjectives are the words which tell us more about nouns and pronouns. अब नाउन है तो प्रोनाउन भी होगा, क्योंकि प्रोनाउन हम जानते हैं क्या है। प्रोनाउंस का भी मैंने वीडियो जस्ट इससे पहले डाला है, अगर आपने वो नहीं देखा है तो मैं उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वो भी देख लीजिए। प्रोनाउंस क्या है, प्रोनाउंस वो वर्ड्स हैं जो नाउन की जगह हम यूज करते हैं। तो अगर मैं डेफिनेशन में कहती हूँ कि adjectives वो वर्ड्स हैं जो नाउन के बारे में कुछ बताते हैं, तो अगर मैं नाउन को रिप्लेस करती हूँ प्रोनाउन से, तो सिंपल है ना कि वो वर्ड्स जो नाउन एंड प्रोनाउन, अगर आप नाउन नहीं यूज कर रहे प्रोनाउन कर रहे हैं। अगर मैं कहूँ सीमा, और अगर सीमा की जगह मैं शी लगा दूं, तो शी की भी तो वही क्वालिटीज हैं जो सीमा की हैं। So we are using nouns as well as pronouns, दोनों चीजें हम यहाँ पे यूज करेंगे जब हम adjectives के डेफिनेशन लिखेंगे। उसके बाद हो सकता है कि वो जो, अ, मोर अबाउट हो, वो क्या हो सकता है, वो हो सकता है special qualities like greediness, kindness, intelligence, sharpness, smartness, ये सारी क्वालिटीज हो सकती हैं। कलर हो सकता है, जैसे कि हमने यहाँ पे देखा green, blue, pink, yellow etcetera. Counting हो सकती है। हम कई बार देखते हैं सम शुगर अनकाउंटेबल नाउन्स के लिए, many objects, many people, plenty of food, ठीक है ना, तो वो भी हो सकता है। वो सारे वर्ड्स जो होंगे इस टाइप के, दे आर कॉल्ड adjectives. अब हम कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं फटाफट से, किस टाइप के क्वेश्चंस आ सकते हैं एडजेक्टिव के टॉपिक से। Write the suitable adjectives for this objects, ठीक है, फॉर दिस वर्ड्स। ये वर्ड्स हैं, ठीक है, नाउन्स आप कह सकते हैं। यहाँ पे नाउन भी लिखा आ सकता है कि नाउन्स के लिए adjectives यूज कीजिए, तो इतनी तो आपको ग्रामर अभी आ गई होगी कि वर्ड्स जो दिए हुए हैं वो नाउन भी हो सकते हैं एंड प्रोनाउन भी हो सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे दिया हुआ है कैट, तो कैट वर्ड है, तो कैट के लिए कैसा हो सकता है, आप यहाँ पे व्हाइट कैट लिख सकते हैं, स्मॉल कैट लिख सकते हैं, लिटिल कैट लिख सकते हैं, क्यूट कैट लिख सकते हैं, ब्लैक कैट लिख सकते हैं, बहुत सारे ऑप्शंस हैं आपके पास। आउल, तो आउल में आप बिग आउल लिख सकते हैं, स्मॉल आउल लिख सकते हैं, ब्लैक आउल लिख सकते हैं, ब्राउन आउल लिख सकते हैं, वन आउल लिख सकते हैं। House, again white house, big house, large house, ठीक है, एंड काउंटिंग में वन हाउस। कार में आप लिख सकते हैं a big car, a stylish car, modern car and blue car, ठीक है, जो भी आपको सही लगे, जो कार को कुछ उसके बारे में बता रहा हो। गर्ल में आप लिख सकते हैं one girl, pretty girl, nice girl, intelligent girl, इस टाइप से। Now see question number 2, match the adjective with the suitable nouns. यहाँ पे हमारे adjectives हैं, ओके, एंड यहाँ पे हमारे नाउन्स हैं, आपको मैच करना है, बट जो सही बैठता हो। ऐसा नहीं है कि किसी के साथ कुछ भी हम मैच कर देंगे, बहुत सारे ऑप्शन है, इसका मतलब ये नहीं कि गलत ऑप्शन के साथ हम मैच कर देंगे। तो लेजी कौन हो सकता है? मेरे हिसाब से यहाँ पे sky, frog, clown, cake, flower, man, stick. तो लेजी मुझे लग रहा है फ्रॉग हो सकता है, वैसे मैन भी हो सकता है, बट यहाँ मुझे फ्रॉग ज्यादा सही लग रहा है। फन्नी, फन्नी है तो डेफिनेटली क्लोन होगा। And blue, blue sky, pink flower, delicious definitely cake, thick stick हो सकती है, एंड वाइज जो है बुद्धिमान वो आदमी। इस तरीके से आप मैच कर सकते हैं। नेक्स्ट देखिए आप, circle the adjectives in the given sentences. अब आपको adjectives पहचानने हैं। My shirt is blue, तो शर्ट कैसा है? ब्लू, तो blue word is a adjective here. My friend's father has a big car, तो big. She is very pretty, pretty. The black cat, तो यहाँ तक एक तो हो गया black. Ate some biscuits and many eggs, तो मैनी एंड सम ये भी हो गए। Shweta is the fifth girl in the row, fifth, ठीक है। तो ये सारे वर्ड्स जो हैं वो एडजेक्टिव हैं। आगे देखिए, filling the blanks with given adjectives. अब आपको ब्लैंक्स फिल करने हैं adjectives को यूज करके। तो देखिए फर्स्ट सेंटेंस क्या है, what a dash book it is, और फिर एक्सक्लेमेटरी साइन है, तो क्या हो सकता है? Faithful, too, tired, long, cold, interesting या क्लेवर। तो इंटरेस्टिंग हो सकता है। The dog is dash animal, dog is a faithful animal. The dash weather is making me shiver, cold. The woman had dash hair, long. After a long walk I feel tired. Fox is very clever. The room has two windows. ठीक है, ये सारे हमारे adjectives थे जो इन ब्लैंक्स में आएंगे। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, आपके लिए यूजफुल रहा होगा। और भी किस टाइप की वीडियोस आप देखना चाहते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much for watching.